प्रभु का धन्यवाद हो। आज के दिन के लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे, प्रभु की स्तुति करेंगे, क्योंकि परमेश्वर ने हमें बुलाया है, हमें चुन लिया है, इसलिए प्रभु की धन्यवाद करें, प्रभु की स्तुति करें। हालेलुया। प्रभु का धन्यवाद हो। प्रभु जी आज सुबह के लिए प्रभु जी हम आपका धन्यवाद करते हैं। आज सुबह के समय प्रभु जी हम आपकी स्तुति करते हैं। प्रभु जी सच में पिता परमेश्वर आप महान परमेश्वर हैं। आप सच में प्रभु जी आप हमसे कितना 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 प्रेम करते हैं प्रभु जी, सच में प्रभु जी। और आपने पिता परमेश्वर हमसे इतना प्रेम किया कि आपने पिता परमेश्वर अपने आप को क्रूस पर दे दिया प्रभु जी। Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord for everything प्रभु जी। हमारे जीवन में प्रभु जी आपने इतनी सारी भल भलाइयों को किया है, इतनी सारी पिता परमेश्वर मैं उसके लिए धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी, आपकी स्तुति करती हूँ पिता परमेश्वर। Thank you Jesus. आपने प्रभु जी आपने हमें आज नया दिन दिखाया प्रभु जी, आज सुबह का नया दिन दिखाया प्रभु जी। कितने लोग हैं प्रभु जी जो आज के इस नए दिन में आज प्रवेश ना कर पाए प्रभु जी, आज के दिन को वो देख नहीं पाए और आप वो प्रभु जी आपके पास चले गए। लेकिन आपने पिता परमेश्वर अपनी दया को हम पर बनाए रखा प्रभु जी, अपनी करुणा को हम पर बनाए रखा है पिता परमेश्वर। आपका हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। आपने हम पर कृपा की है प्रभु जी, ताकि इस दिन में भी हम आपकी स्तुति कर सकें, आपकी महिमा कर सकें पिता परमेश्वर। सच में पिता परमेश्वर हमारा प्यारा प्रभु, हमारा प्रेमी पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद करते हैं। आज जितने भाई बहन लोग हैं आज जो सुबह की आज समय में आज इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, और आप धन्य लोग हैं क्योंकि आप साथ में आप प्रार्थना कर पा रहे हैं। हालेलुया। हम सभी धन्य लोग हैं क्योंकि परमेश्वर ने हमें चुन लिया है। हालेलुया। तो आज जितने भाई बहन आज इस सुबह के समय में आज इस प्रार्थना को आप सुन रहे हैं, आज इस प्रार्थना में बने रहें, इधर उधर ध्यान न लगाएं। आज आपके छुटकारे का दिन है। आज आप जब वचन सुनेंगे और प्रार्थना जब आपके लिए होगी और तब आप सुनेंगे, आप देखेगा आपके जीवन में कैसे परमेश्वर अद्भुत रीति से काम करता है। आज आपके बंधन टूटेंगे, आज छुड़ाए जाएंगे। आज आपके जीवन में जो भी परेशानी और देखेगा पवित्र आत्मा जो आ, जो पवित्र आत्मा का अभिषेक के द्वारा आज आपके बंधन टूटेंगे। इसलिए आप इधर उधर न जाएं, इस प्रार्थना में बने रहें, इस प्रार्थना को शुरू से लेकर अंत तक इसमें बने रहें और साथ में भी आपने प्रार्थना करना है। हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो, प्रभु की स्तुति हो, प्रभु का जो प्रेजेंस है वो हमारे बीच में है। परमेश्वर का धन्यवाद करें, वो आदर के योग्य है, वो महिमा का योग्य है, जो हमें दलदल के कीचड़ में से निकाल कर हमें कहाँ पर खड़ा किया, चट्टान पर। परमेश्वर का धन्यवाद करें, परमेश्वर का धन्यवाद करें क्योंकि परमेश्वर ने हमारा नाम लेकर बुलाया और जगत की उत्पत्ति से हमें चुन लिया, इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद करें। हालेलुया। प्रभु की स्तुति है, प्रभु का धन्यवाद हो। आपको और आपके परिवार को बचाया, परमेश्वर का धन्यवाद करें। प्रभु ने हमें सुरक्षित रखा अपने आंख के पुतले के नहीं, हमें संभाल के रखा है, परमेश्वर का धन्यवाद करें। हालेलुया।
प्रभु की स्तुति हो। सच में पिता परमेश्वर आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, आपने हमें अपने आशीष से भरा, मैं धन्यवाद करती प्रभु जी। अपने पहला प्रेम में हमें भर दिया प्रभु जी, आपका धन्यवाद करते हैं। अपने पहला प्रेम से लेकर आए प्रभु जी, आपका धन्यवाद करते हैं। Thank you Jesus. आज के सुबह के समय में हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपकी स्तुति करते हैं पिता परमेश्वर। Thank you Jesus for everything. Hallelujah. प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की स्तुति हो। रबा कतीरा रबा चीरा रबा कतीरा। पवित्र आत्मा हमारे बीच में है, इस प्रेजेंस में बने रहे। पवित्र आत्मा हमारे बीच में। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की महिमा हो। हमारा छुड़ाने वाला, हमारा अद्भुत युक्ति करने वाला प्रभु जी, हम आपका धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। मैं अपने हाथों को परमेश्वर पिता स्वर्ग की ओर उठाकर मैं आपकी तारीफ करती हूँ, मैं आपकी महिमा करती हूँ पिता परमेश्वर। आदर के योग्य, स्तुति के योग्य प्रभु जी, आप स्तुतियों में पिता परमेश्वर, स्तुतियों में निवास करने वाला प्रभु जी प्रभु है, स्तुतियों में निकार, निवास करने वाला परमेश्वर है। इसलिए प्रभु की स्तुति करे, परमेश्वर की महिमा करे। आज अपने दस तार वाली सारंगी को बचाकर परमेश्वर की स्तुति करे, परमेश्वर की महिमा करे। हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो, प्रभु की स्तुति हो। हालेलुया। Thank you Jesus, आपका पहला प्रेम से भरने के लिए प्रभु जी। आज जितने भाई बहन जो इस प्रार्थना को सुन रहे प्रभु जी, आज इनके जीवन में पहला प्रेम को उंडेल दीजिए, उस अगापे लव को उंडेल दीजिए पिता परमेश्वर। आपका प्रेम को प्रभु जी, प्रभु जी उंडेल दीजिए पिता परमेश्वर। Thank you Jesus, thank you Lord Prabhu ji. Hallelujah. Thank you Jesus. चाहते हैं तुझसे खुदाया तेरी आशीष, तेरे नाम से पूरी होवे बंदों की ख्वाहिश, तेरे नाम से पूरी होवे बंदों की ख्वाहिश। आज कितने लोग चाहते हैं प्रभु से आशीष को पाना? आज कितने लोग चाहते हैं कि परमेश्वर आज हमें आशीष करे, आज हमारे जीवन में से सारे जो बुराई है, जो कि प्रॉब्लम है, समस्याएं खत्म हो जाए। तो कितने लोग चाहते हैं कि प्रभु हमें आशीष दे? तो इसलिए आप वर्शिप करें, परमेश्वर की स्तुति करें। आप देखेगा आप अपने जीवन में, आप जय जयकार करें, स्तुति करें, गीत गाएं, आनंदित हो जाए, खुशियां मनाएं, क्योंकि प्रभु ने हमें नया जीवन दिया है, प्रभु ने हमें ये नया साल दिया है। इसमें हमें परमेश्वर ने क्या रखा है? जीवित रखा है, हमें छुटकारा दिया है। हालेलुया। चाहते हैं तुझसे खुदाया तेरी ही आशीष, तेरे नाम से पूरी हो वे बंदों की ख्वाहिश। एक नया साल हमें तूने दिखाया, बुरे दिनों से है हमको बचाया। एक नया साल हमें तूने दिखाया, बुरे दिनों से है हमको बचाया। करते हैं हम शुक्र तेरा, दिल उछल जाता है तेरे प्यार से हमारा दिल उछल जाता है, तेरे प्यार से हमारा। चाहते हैं तुझसे खुदाया तेरी आशीष, तेरे नाम से पूरी होवे बंदों की ख्वाहिश, तेरे नाम से पूरी होवे बंदों की ख्वाहिश। खाली दिलों को हिलाते हैं यीशु, पाप की वजह से बहाते हैं आंसू। खाली दिलों को हिलाते हैं यीशु, पाप की वजह से बहाते हैं आंसू। लोहू से हमको धो लेना, ताकत अपनी से हमारे दिल को तू भरना, ताकत अपनी से हमारे दिल को तू भरना। चाहते हैं तुझसे खुदाया तेरी आशीष, चाहते हैं तुझसे खुदाया तेरी आशीष, तेरे नाम से पूरी होवे बंदों की ख्वाहिश, तेरे नाम से पूरी होवे बंदों की ख्वाहिश। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। Thank you Jesus. ये सच में जब हम परमेश्वर का पहला प्रेम से जब हमारे जीवन में आता है, पवित्र आत्मा का अभिषेक हमारे अंदर आता है, तो हम परमेश्वर के उस प्रेम से भर जाते हैं और दिल उछल जाता है तेरे प्यार से हमारा। सच में उसका प्रेम से हमारा जो मन है, वो आत्मा है, वो उछलता है और हम आनंदित हो जाते हैं। इसलिए आप भी खुशियाँ मनाएं क्योंकि प्रभु ने हमें चुन लिया है, अपने प्रेम से हमें बुलाया है। हालेलुया। प्रभु का धन्यवाद हो। आप भी परमेश्वर के आज मेरे साथ परमेश्वर की स्तुति करें और महिमा करें। जो परमेश्वर ने हमें नया जीवन दिया उसके लिए तारीफ करें। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। छुटकारा देने वाला प्रभु जी, हमारा मुहैया करने वाला प्रभु जी, हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपकी स्तुति करते हैं प्रभु जी। Thank you Jesus, thank you Lord for everything पिता परमेश्वर। Thank you Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. प्रभु की तारीफ हो। और हम वचन में पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका पंद्रह अध्याय उसका तेरहवां वचन। इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपना प्राण दे।
जो आज्ञा मैं तुम्हें देता हूँ यदि उसे मानो तो तुम मेरे मित्र हो। हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो, प्रभु की स्तुति हो। और हमारा जो परमेश्वर है, प्रभु यीशु मसीह है, वो सच में वो हमसे और आपसे कितना कितना प्रेम करता है, और वह इस संसार में हमसे बढ़कर किसी और से प्रेम नहीं करता, और वह हमें एक मित्र के रूप में प्रेम करता है। और जब हम पढ़ते हैं परमेश्वर के वचन में, तो वहाँ जब हम चेलों के बारे में देखते हैं तो वहाँ पर परमेश्वर क्या कहता है चेलों को? वहाँ पर कहता है कि हमें एक मित्र के रूप में प्रेम करता है। वह हमें एक मित्र के रूप में प्रेम करता है और वह अपने चेलों को अपने मित्रों के रूप में बुलाता है। और जब हम परमेश्वर का वचन देखते हैं, नीति वचन सत्रह, उसका सत्रहवां वचन में, और वहां पर क्या लिखा है कि मित्र सब समयों में प्रेम रखता है और विपत्ति के दिन भाई बन जाता है। और एक और वचन हम पढ़ेंगे, नीति वचन अठारह अध्याय उसका चौबीस वचन, Proverbs chapter 18 and verses 24। और वहां पर परमेश्वर का वचन लिखा हुआ है कि मित्रों के बढ़ाने से तो नाश होता है, परंतु ऐसा मित्र है होता है जो भाई से भी अधिक मिला रहता है। और आप सोच रहे होंगे अपने वो जो क्लोज फ्रेंड्स है उसके बारे में सोच रहे होंगे, आप सबके दिमाग में यही चल रहा होगा कि ये वही मित्र है। लेकिन यहाँ पर जो मित्र के बारे में बताया गया है, जो सुलेमान जो लिखता है, जो नीति वचन को लिखा है कि मित्र सब समयों में प्रेम रखता है और विपत्ति के दिन भाई बन जाता है। और वह मित्र कोई और नहीं है, वह कौन है? वह प्रभु यीशु मसीह है। हालेलुया, परमेश्वर का धन्यवाद हो। और वह हमें एक मित्र के रूप में प्रेम करता है और अपने चेलों को अपने मित्र के रूप में बुलाता है। और परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि वह विपत्ति के जब आती तो उस, उस समय क्या करता है परमेश्वर? विपत्ति के दिन भाई बन जाता है। और आज आपके जीवन में अच्छा समय हो, बुरा समय हो, और तो प्रभु यीशु मसीह जो है अच्छे समय में और बुरे समय में भी एक सच्चा मित्र क्या करता है? वो हर समय आपसे प्रेम करता है। हमारा परमेश्वर एक सच्चा मित्र, वो हम हर समय, चाहे अच्छा समय हो चाहे बुरा समय हो, वो हर समय हमसे अच्छा प्रेम करता है। और आज हम, हम देखते हैं इस दुनिया में जब हमारे पास पैसे होते हैं तो बस मित्र कितने सारे फ्रेंड्स आने लगते हैं। जब हमारे पास पैसे होते हैं तो शराब पीते हैं, पार्टी करते हैं, सब कुछ आनंद करते हैं, मस्ती मौज मस्ती में उड़ाते हैं। और जिस दिन आपके पास सब कुछ खत्म हो जाता है, पैसा वैसा कुछ नहीं होता, तो उस दिन वो मित्र कहाँ चले जाते हैं? वो सब आपको छोड़ देते हैं, क्योंकि वो मित्र को आपके किससे प्रेम था? पैसों से प्रेम था, और जब आपके पास कुछ नहीं होता तो उस समय कौन आपके पास आता है? क्या वो मित्र आएंगे आपके पास? क्या मित्र आते हैं आपके पास? या फिर से वो मित्र उसी समय तक रहते हैं जो संसारिक जो होते हैं, वो जब तक आप उसे खिलाते रहेंगे, पिलाते रहेंगे, या फिर जब तक आपके पास पैसा है तब तक वो आपको जताते हैं कि कि मैं ही तेरा सब कुछ हूँ, ऐसे जताते हैं जब हमारे पास बहुत पैसे होते हैं। लेकिन सच्चाई तो ये है कि जब हमारे पास सब कुछ खत्म हो जाता तो मित्र भी वो क्या हो जाते हैं, वो चले जाते हैं। लेकिन परमेश्वर का वचन क्या कहता है? Proverbs chapter 17 and 17 verses, नीति वचन 17 अध्याय उसका 17वां वचन में कि मित्र सब समय में प्रेम रखता है और विपत्ति के दिन भाई बन जाता है। तो वो मित्र कोई और नहीं है, वह हमारा प्रभु यीशु मसीह है। तो विपत्ति के दिन हमारा वह भाई बन जाता है और वही एकमात्र परमेश्वर है जो हमारे दुख में हो, चाहे सुख में हो, चाहे हम खुशी मनाते हो, चाहे आनंद मनाते हो, वो सब समयों में, वो सब समय में क्या रहता है, वो हमारे संग रहता है। हालेलुया, परमेश्वर का धन्यवाद हो, प्रभु की स्तुति हो। और मित्र जो है वो सब समय में प्रेम रखता है। और आज बहुत लोग ऐसे लोग हैं जिनका कोई नहीं है, अनाथ है, और वो सोचते हैं और वो खुद कोसते रहते हैं अपने आप को कि मेरा कोई नहीं है, मेरा कोई नहीं है, और वो रोते हैं अकेले में कि मैं अनाथ हूँ, न मेरा माता है न मेरा पिता है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह हमें बुलाता है, वह हमारे साथ रहता, वही हमारा मित्र है, वही हमारा भाई और वही हमारी सब कुछ है। हालेलुया। और जब हम प्रार्थना करते थे तो उस समय जब प्रभु यीशु मसीह जब बातें करते थे तो उस समय परमेश्वर हमें कहते थे कि मैं तुम्हारा भाई हूँ। परमेश्वर खुद ऐसे हमें बताते थे और सच में कितना अच्छा लगता था परमेश्वर की ऐसी बातों को सुनकर, और दिल जो है आनंद से और खुशी से वो भर जाता था। तो आज आपके जीवन में कोई आपसे प्यार करने वाला नहीं होगा, को सब कोई आज आपके इंसल्ट करते होंगे, आपको, आपको सोचते होंगे कि इसके कोई वैल्यू नहीं है, जीरो वैल्यू है। आपको ऐसा ट्रीट करते हैं कि इसके पास तो ना कोई बुद्धि है ना कोई दिमाग है, इसका शून्य वैल्यू है, जीरो वैल्यू है, इसका कोई वैल्यू नहीं है। और सच में जब हमारा और जीरो वैल्यू होता है और जब हम अपने आप को दीन करते हैं तो कौन वैल्यू करता है? परमेश्वर वैल्यू करता है। और हम अपने जीवन में हम खाली दिलों को लेके आते हैं और यीशु मसीह के पास कैसे आना है? खाली दिलों को लेकर आना है। और तब हमें परमेश्वर क्या करता है, जब हम खाली दिलों को लाते हैं तो परमेश्वर क्या करता है, उस प्रेम से हमें भर देता है, उस आशीष से हमें भर देता है। हालेलुया, परमेश्वर का धन्यवाद हो। तो यदि आज आपसे कोई प्रेम ना करता हो, कोई आपको वैल्यू नहीं देता हो, कोई आपको कुछ नहीं समझता और आपको तुच्छ समझते हैं, लेकिन परमेश्वर हमसे बहुत प्यार करता है क्योंकि उसने जगत के मूर्खों को चुन लिया है। परमेश्वर ने सबको, सभी को चुन लिया है ताकि वो ज्ञानवानों का ज्ञान को क्या करे, नाश करे। और परमेश्वर ने हम जैसे लोगों को, सभी लोगों को परमेश्वर ने चुन लिया है। तो इसलिए आप क्यों कहते हैं कि मुझसे प्रेम नहीं करता, कोई मुझसे बात नहीं करता? आप कहते हैं कि वो मुझसे बात नहीं करता, मेरा हस्बैंड मुझसे बात नहीं करता, मेरा ये बात नहीं करता, और आप भूल जाते हैं उस परमेश्वर के प्रेम के बारे में कि अच्छे समय में और बुरे समय में, वो दोनों समय में परमेश्वर आपसे प्रेम करता है। तो क्या प्रेम से बढ़कर कोई और प्रेम है? नहीं, परमेश्वर का प्रेम फर्स्ट है। तो सबसे पहले आप अपने जीवन में प्रभु को पहला स्थान दीजिए, पहला प्रेम में आ जाइए। यदि आज आपके जीवन में से पहला प्रेम को आपने खो दिया है, अपने जीवन में आप अपने जीवन में से बढ़कर किसी को प्रेम करते हैं, तो फिर आप अपने जीवन में ऐसी बहुत सारी परेशानियों का भी आपको सामना करना पड़ता है। इसलिए आज हमें प्रभु के सम्मुख में आना है, हमें परमेश्वर के फिर से उसी प्रेम में आना है, परमेश्वर को पहला स्थान देना अपने जीवन में और पहला प्रेम में आना है, और परमेश्वर के प्रेम से आज हमें भर जाना है, क्योंकि प्रभु हमसे कितना प्रेम करते हैं सच में। और हमने नहीं चुना बल्कि प्रभु ने हमें चुना। और देखेगा, और जब आप अपने और जब आप पहला स्थान अपने जीवन प्रभु को देने लगेंगे और आप पहला प्रेम जो अगापे लव कहते हैं, जो अनकंडीशनल लव, निस्वार्थ प्रेम जब आप परमेश्वर से करने लगेंगे तो देखेगा आपके जीवन में से सारे बंधन टूटने लगेंगे। आपका पति जो आपको छोड़कर चला गया वो वापस आएगा, हालेलुया। और जो भी आपके जीवन में जो छोड़ के चला गया या फिर कुछ भी आपके जीवन में परेशानी दुख है, वो सब सही होने लगेंगी। और जब हम परमेश्वर के प्रेम में भर जाते हैं सच में, तब परमेश्वर हमारे जीवन में बहुत ही जो परमेश्वर जो अद्भुत कामों को करता है, जो हम सोचते हैं मन में, वो हमें मिल जाता है। तो जब हम परमेश्वर के प्रेम में भरे रहते हैं तो परमेश्वर हमें सब कुछ देता है। और आज हम देखते हैं बहुत सारे लोगों के जीवनों में वो परमेश्वर को अपने जीवन में पहला स्थान नहीं दे पाते, वो परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन नहीं कर पाते, अपने पापों को वो छोड़ नहीं पा रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो छोड़ना तो चाहते हैं लेकिन छोड़ नहीं पा रहे। कितने लोग ऐसे हैं कि वो छोड़ते नहीं हैं और मुंह से कहते कि हम प्रभु से प्रेम करते हैं, वो सारे काम अपने करते हैं, करते रहते, करते रहते हैं, करते रहते हैं। वो गलत कामों को छोड़ते नहीं है, वो व्यभिचार के कामों को छोड़ते नहीं है, वो गंदगी आदत को छोड़ते नहीं है, वो अपने जीवन में गाली देना नहीं छोड़ते हैं, बुरा भला बोलना नहीं छोड़ते हैं, किसी के विरुद्ध में बोलना नहीं छोड़ते हैं, चुगली की बातों में मन लगाते हैं, विरोध करते हैं, अपने घर परिवार वाले लोगों को ही झिड़कते हैं, गुस्से में होकर बात करते हैं, एंगर की स्पिरिट, गुस्से की आत्मा कार्य करती है, और कहते हैं कि मैं परमेश्वर से प्रेम करती हूँ, मैं परमेश्वर से प्रेम करता हूँ। और हो सकता है कि वो अभिषेक पाया व्यक्ति हो, हो सकता है उसने पवित्र आत्मा का अभिषेक पाया हो, लेकिन परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि आप जानते हैं? तो देखिए हम पढ़ते हैं उस वचन को, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौदह अध्याय उसका पंद्रहवा वचन, John chapter fourteen and verses fifteen. वहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो तुम मेरी आज्ञाओं को मानोगे। तो इसका मतलब साफ साफ है कि यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो तुम मेरी आज्ञाओं को मानोगे। तो इसका मतलब ये है कि आप परमेश्वर से प्रेम नहीं रखते, आप करते तो हैं, प्रेम तो रखते हैं, लेकिन आज आपके जीवन में वही पाप और वही सब कुछ बना हुआ है, आज छोड़ नहीं पा रहे आज अपनी ज़िंदगी में से। तो आज यदि आप परमेश्वर से प्रेम रखते हैं तो उनकी आज्ञाओं को भी मानोगे। तो आपको आज्ञाओं को भी मानना है। जो परमेश्वर ने कहा है कि चोरी ना करना, व्यभिचार ना करना, मूर्ति पूजा ना करना, गाली के बदले गाली नहीं देना, झूठ नहीं बोलना, मेल मिलाप में रहना, तो क्या आज आपके जीवन में ये सारी पाई जाती हैं? और जैसे कि मरकुस रचित, रचित सुसमाचार में परमेश्वर का वचन कहता है, उसका सातवां अध्याय उसका बीसवां वचन, और जो मनुष्य में से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है, क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरे बुरे विचार, व्यभिचार, चोरी, हत्या, पर स्त्री गमन, लोभ, दुष्टता, छल, लुचपन और कुदृष्टि और निंदा करने वाले, अभिमान, घमंडी और मूर्खता निकलती है। तो देखिए ये सब क्या है? ये सबसे हमें क्या करना, अपने आप को इन सबसे क्या करना है, हमें शुद्ध करना है। आज आपको ये सबको अपने जीवन से दूर करना होगा और तभी परमेश्वर का प्रेम हमारे जीवन में बना रहेगा। हालेलुया। और हमारे जीवन में पाप तो रहता है और हम फिर भी जब हमारे जीवन में कुछ ठीक नहीं होता तो हम सीधा सीधा डायरेक्ट टू डायरेक्ट क्या करते हैं, हम परमेश्वर पे दोष लगाना शुरू कर देते हैं कि प्रभु आपने नहीं किया हमारे जीवन में, ये नहीं किया, वो नहीं किया, और हम दोष लगाते हैं। तो आज हमें अपने जीवन को जांचना है कि आज हम कौन सी चाल चलते हैं, आज हम हमारा चाल चलन कैसा है, क्या हमारा जो चाल चलन है वह परमेश्वर को प्रसन्न करने वाला योग्य है, क्या हमारा जीवन से हम परमेश्वर को, को प्रसन्न कर पा रहे हैं, क्या हम अपने जीवन में से प्रभु के जो कहता है उसके आज्ञाओं में बने हुए हैं कि नहीं बने हुए हैं। तो यही वचन से आज आप अपने जीवन को जांच कर देखिए कि आज आप कौन सी परिस्थिति में हैं। आज आपको देखना है क्या आप परमेश्वर का प्रेम आपके में बना हुआ है कि नहीं। यदि आप अभी भी उसी चीज में फंसे हुए हो तो इसका मतलब आप प्रभु में पूर्ण रीति से नहीं आए हो, आप उस उद्धार को अपने जीवन में नहीं पाए, अभी तक उस पाप को नहीं छोड़ पाए हो। इसका मतलब कि आप परमेश्वर के प्रेम में अभी तक पहला प्रेम में, अगापे लव में, अनकंडीशनल लव में आप भर नहीं पाए हो, आ नहीं पाए हो। तो अब आपको डिसाइड करना, आपको क्या करना है, क्या परमेश्वर का प्रेम आपको चाहिए। जब हम परमेश्वर के प्रेम में भरते हैं तो हम आनंद को पाते हैं। और आप देखिएगा आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होने लगेगा। और जब हम अपने जीवन में से ये सारे पापों को दूर करते हैं, और परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि अपने पापों को मान और उसे छोड़, तब तुझ पर अनुग्रह होगा। तो इसलिए यदि आप चाहते हैं अपने जीवन में आशीष को देखना चाहते हैं, तो आपको आज अपने जीवन में से ये सारे पापों को दूर करना होगा। आज आपको दृढ़ निश्चय करना होगा कि नहीं, मुझे अपने शरीर को अशुद्ध नहीं करना है, नहीं मुझे अपने जीवन को क्या नहीं करना है, मलिन नहीं करना है। मुझे जैसे परमेश्वर का वचन क्या कहता है, जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। तो वैसे ही हमारा भी स्वभाव होना चाहिए। और कई लोग एक दूसरे को बोलते जब थोड़ा प्रार्थना में बढ़ने लगते, करने लगते, अरे ये तो यीशु मसीह बन गई, इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि प्रभु का वचन ही कहता है कि जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा स्वभाव हो। तो आज अपने आप को समर्पण कर दीजिए और वो और आप प्रार्थना में बने रहें, और जो जो परमेश्वर का वचन कहता है उसका आज्ञा का पालन करना शुरू कर दीजिए, और आप अपने जीवन में अद्भुत रीति से गवाही के साथ आएंगे। और बहुत और बहुत सारे लोगों के जीवन में बहुत सारी जो Prayer रिक्वेस्ट आ रही है, बहुत सारी, मैं पढ़ती हूँ सबकी Prayer रिक्वेस्ट को, और मैं प्रार्थना भी करती हूँ उन लोगों के लिए जिनका जिनका पढ़ते जाती हूँ पढ़ते जाती हूँ, उनके लिए मैं उसी समय मैं प्रार्थना करते जाती हूँ। तो इसलिए आप चिंता ना करें कि आपका Prayer का रिक्वेस्ट को आप पढ़ा नहीं जा रहा है। बहुत सारे लोग Prayer का रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे, कम से कम 2000 3000 ऐसे आते हैं। तो बहुत सारे लोग शिकायत करते कि मेरा नहीं देखा, मेरा नहीं देखा। चिंता ना करें, आप परमेश्वर पर भरोसा रखें, परमेश्वर सब कुछ कर सकता है। मैं मैं इतना मायने नहीं रखती, लेकिन परमेश्वर है, वही सब कुछ करता है। आपका विश्वास के द्वारा आप छुटकारा को पाएंगे, आपका विश्वास के द्वारा आप चंगे होंगे। हालेलुया। तो आपको विश्वास में बने रहना है, आपको तुरंत किसी पर भूलना नहीं। आपका जो जीवन है, जो आपका जो विश्वास है, वो डावाडोल नहीं होना चाहिए। आपको परमेश्वर पर भरोसा रखना है। और वचन क्या कहता है भजन संहिता में कि मैं अपनी आंखें पर्वतों की ओर लगाऊंगा, मुझे सहायता कहाँ से मिलेगी? मुझे सहायता कहाँ से मिलेगी? मुझे सहायता तो परमेश्वर से मिलती है। हालेलुया। तो आप घबराएं ना, आपके लिए प्रार्थना हो रही है और आप रिजल्ट के साथ वापस आएंगे, इसका मतलब गवाही के साथ वापस आएंगे। आपकी ज़िंदगी में जो भी परेशानियां हैं वो सब परमेश्वर ठीक करेगा, लेकिन उससे पहले आपको अपने जीवन को प्रभु के हाथों में समर्पित करना है, अपने पापों से आपको छुटकारा पाना है। हालेलुया। परमेश्वर सच में सब कुछ करने की ताकत और सामर्थ्य रखता है। प्रभु पे भरोसा रखें, परमेश्वर पे विश्वास करें, आपका विश्वास का जीवन डगमगाने ना पाए, कोई आपका विश्वास को आपसे छीनने ना पाए, उसको संभाल के रखे। और परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि जो मुझसे प्रेम करता है वो मेरी आज्ञाओं को मानेगा। और आपका जो स्वभाव, आपका जो व्यवहार है, आप अपने फलों से पहचाने जाओगे कि आप कितना परमेश्वर से प्रेम करते हैं। आपके स्वभाव में वो आत्मा का फल आएगा। हालेलुया। जो कि प्रेम है, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता, संयम, ये सारे फल को अपने जीवन में लाके लेके आना है। लेकिन एक बार में नहीं आता। हमारे जीवन में प्रैक्टिकल लाइफ का जीवन जीना, रोज बर रोज, रोज बर रोज हमें क्या करना है, प्रैक्टिकल लाइफ। और ये प्रैक्टिकल लाइफ कैसे होता है?
प्रार्थना आपको करना है, वचन को पढ़ना है डेली डेली। जैसे हम खाना खाते हैं रोज, वैसे हमें वचन को भी खाना है। जैसे हमारी भूख, हमें शारीरिक भूख को क्या करते हैं रोज, हमें खाना खाना पड़ता है। हमारी प्यास से क्या होते हैं, वो क्या करना पड़ता है, हमें पानी पी के मिटाना पड़ता है। और हमें रोज खाना पानी टाइम टू टाइम मिलना चाहिए, नहीं तो शरीर क्या हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। उसी तरीके से जब हम अपने जीवन में प्रार्थना नहीं करते हैं, वचन को नहीं खाते हैं, उस रोटी को नहीं खाते हैं जो परमेश्वर ने वचन दिया, तो हम आत्मिक जीवन में भी कमज़ोर पड़ने लगते हैं। कैसे वे कमज़ोर पड़ने लगते हैं? विश्वास में हम डावाडोल होने लगते हैं। हमारा पर, हमारा जो प्रेम है परमेश्वर के प्रति, पहला प्रेम, वो क्या होता है? जब प्रार्थना और वचन नहीं पढ़ पाते तो पहला प्रेम क्या होता है, धीरे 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 वो क्या होता है, वो जाने लगता है। और हम ज़्यादा टाइम हम मोबाइल को देने लगते हैं, ना कि परमेश्वर को। हम दूसरे को देने लगते हैं। ये नहीं कहते कि दूसरों को टाइम ना दो, लेकिन परमेश्वर को भी अपना दशमांश देना है, समय का दशमांश देना है। हालेलुया। जिस तरीके से हम ऑफरिंग देते, अपनी सैलरी का जो हम दसवां हिस्सा निकाल कर देते हैं, हम देते हैं, बीज बोते हैं, डोनेशन देते हैं, ऑफरिंग देते हैं, और समय उसी प्रकार से हमें भी समय का दशमांश देना है। और परमेश्वर वो रिकॉर्ड करके रखता है कि हमने कितने कितने घंटे प्रार्थना किया, कितने घंटे हमने परमेश्वर की स्तुति की, कितने घंटे हमने वचन को पढ़ा। ये सारा आपका बुक है, वो सारे जो स्वर्गदूत हैं वो सारे रिकॉर्ड हो रहे हैं। तो क्या आप अपना क्या रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं? और अब आपको तय करना है कि आप जीवन का रास्ता चुनना चाहते हैं या फिर आप उसी घिसी पिटी जिंदगी में जाना चाहते हैं जहाँ क्लेश है, दुख है, बीमारी है। आप कौन सी रास्ता को चुनना चाहते हैं? अब आपको चुनाव करना है कि आपको कौन सा जीवन चाहिए, आशीष का चाहिए या फिर वही दुख का जीवन चाहिए। तो इसलिए यदि आप परमेश्वर से प्रेम करते हो तो उसकी आज्ञाओं का पालन भी करोगे। इसलिए आज अपने आप को प्रभु के हाथों में समर्पित कर दीजिए। यदि अभी तक आपने प्रभु यीशु मसीह को उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार नहीं किया, अपने जीवन में ग्रहण नहीं किया है, तो आइए मिल, तो आइए जितने लोगों ने नहीं किया है अभी इसी वक्त राइट now अभी अपने मुंह से अंगीकार करें, जिसे रोमियो में परमेश्वर का वचन कहता है, दस अध्याय उसका नौवां वचन में आप पढ़िए, वहां पर क्या लिखा है कि अपने क्या करना है, हमें मुंह से अंगीकार करना है कि प्रभु यीशु मसीह हमारा उद्धारकर्ता परमेश्वर है, और अपने अपने पापों से क्या करना, पश्चाताप करना है, माफी मांगना है, और तब हम क्या खोते हैं, उद्धार पाते हैं, छुटकारा को पाते हैं अपने जीवन में। तो सभी जो लोग अभी तक प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण नहीं किया, तो आइए ग्रहण कीजिए, प्रभु को अपने जीवन में पहला स्थान देना शुरू कर दीजिए, परमेश्वर के पहला प्रेम से भर जाइए। हालेलुया।
प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। और आप ये करके देखें, परमेश्वर के पहला प्रेम एकदम से नहीं आता। हमें हमारा जो हम जीवन चर्या, जो हमारा दिनचर्या है, उसमें हम क्या क्या करते हैं उस पर डिपेंड करता है। क्या आपने गाली सुनकर गाली दी? क्या आपने कुछ गलत वर्ड यूज़ किया? क्या आपने निगेटिव बातें बोली? आप आज अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में क्या लगाते हैं? क्या आप कुछ और चीज़ लगाते हैं? क्या आप निगेटिव थिंकिंग लगाते हैं? और एक व्हाट्सएप में मैंने किसी का देखा और उसने कुछ गलत चीज़ लिखा हुआ था जो कि वो बहुत ही गलत था, बहुत ही गलत। एक विश्वासी को ऐसा वर्ड कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए यदि आप परमेश्वर में हैं। तो फिर मैंने उसे बोला परमेश्वर का वचन लगाऊं, क्योंकि हमें हमारे जीवन में अपने नज़दीक भी निगेटिव थिंकिंग को आने नहीं देना चाहिए। कोई यदि हम निगेटिव सोचेंगे और निगेटिव चीज़ इस्तेमाल करेंगे, कोई भी वर्ड यूज़ करेंगे कि मेरे जीवन में ऐसा, मेरा जीवन में ऐसा स्टेटस लिखेंगे, तो शैतान तो खुश होता है, लिख बेटा तो लिख, मैं यही चाहता कि तू निगेटिव थिंकिंग ही लिख और तेरे साथ निगेटिव ही होगा। हम पहले ही अपना पोस्टर बना देते हैं, ये लो, ये है मेरा स्टेटस और मैं इसी में खुश हूँ। आप किसको दिखाने के लिए सब काम करते हो? यदि आप किसी और को दिखाने के लिए करते हो तो ये क्या है, परमेश्वर के नज़रों में बहुत गलत है, बहुत ही गलत है। हमें तो बल्कि परमेश्वर के वचन को डालना चाहिए। पॉजिटिव थिंकिंग डालो, परमेश्वर का वचन को शेयर करो और देखेगा जब आप डालेंगे तो आपका जीवन कैसे बदलता है। और ऐसी जो हमारे जीवन में छोटी-छोटी बातों को हम नज़रअंदाज कर देते हैं और यही छोटी बातें कब एक बहुत बड़े उसमें बदल जाता है जो कि हम सोच भी नहीं सकते, और धीरे-धीरे हमारा जीवन नाश की ओर जाता है। इसी छोटी-छोटी बातों को आज हमें करेक्ट करने की जरूरत है। आप अपने पति से कैसे बात करते हैं? क्या आप गुस्से में बात करते हैं, लड़ाई झगड़े के द्वारा बात करते हैं, कैसे? वो आप पर डिपेंड करता है। तो परमेश्वर का वचन यहीं पर कहता है फिलिप्पियों में दूसरा अध्याय का पांचवा वचन में कि जैसा प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। और परमेश्वर का फल, जो आत्मा का फल क्या है? प्रेम, क्या आनंद, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता, संयम, यह सब हमारे जीवन में आना चाहिए। क्योंकि आप जो है आप फल से पहचाने जाओगे कि आपके अंदर पवित्र आत्मा है कि नहीं, कि आपके अंदर कौन सा आत्मा कार्य करता है, दुष्ट आत्मा कार्य करता है या फिर परमेश्वर का आत्मा कार्य करता है। और हम कैसे पहचान पाएंगे? वो फल से, वो फल से आप पहचाने जाओगे कि आपके अंदर कौन सा आत्मा है। हालेलुया। तो फल से हम दिखना चाहिए। और आज से आप दृढ़ निश्चय कीजिए कि मैं अपने जीवन में पहला स्थान मैं प्रभु को दूंगी, मैं परमेश्वर से निस्वार्थ प्रेम करूंगी और मैं परमेश्वर के पहला प्रेम में आऊंगी। हालेलुया। और अपने जीवन परमेश्वर को पहला स्थान दूंगी। अपने नज़दीक भी मैं कोई भी चीज़ निगेटिव थिंकिंग को नहीं आने दूंगी। और ऐसा ही आप अपने जीवन में करें और देखेगा आपके जीवन में जो अच्छे रिश्ते नहीं मिलते आपको रिश्ते आने लगेंगे। आप आत्मिक, आत्मिक जीवन साथी चाहते तो आपको आत्मिक जीवन साथी ही मिलेगा। और आप चाहते हैं कि आपका पति आपसे बात करे, आपके दूसरी जो लेडीज है, औरत जो जिसके पास जाता है उसको छोड़कर आपके पास आ जाए तो वो आएगा, लेकिन वो आप पर डिपेंड करता है कि आज आपका स्वभाव कैसा है, आप, आपका जीवन से कौन सी बातें वो निकलती है, कौन सा आपको देख के जब आपको आपका पति आपसे बात करता है तो आप उसको रिप्लाई में क्या देते हैं? क्या वो जब गुस्सा होता है तो आप गुस्सा का रिप्लाई करते हैं? क्या जब वो गाली देता है तो गाली का रिप्लाई करते हैं? आप पर होता है। तो आप अपने फल से पहचाने जाओगे। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है कि जो मुझसे प्रेम करता है वह मेरी आज्ञाओं को मानता है। हालेलुया। तो क्या आप परमेश्वर से प्रेम करते? यदि करते हैं तो आप परमेश्वर की आज्ञाओं को पालन करोगे, जो परमेश्वर का वचन कहता है। हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो, प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। तो इसलिए यदि घुटने पे आ सकते हैं तो घुटने पे आ जाइए। हम प्रार्थना करेंगे, सबके लिए प्रार्थना होगी और आप भी साथ में मिलकर प्रार्थना करें। पवित्र आत्मा हमारे बीच में और वो अगुवाई कर रहा है और परमेश्वर हमारे बीच में, इसलिए इधर उधर ना जाए, प्रार्थना में बने रहें। और आज आपके छुटकारे का दिन है, आज आपके ब्लेसिंग का दिन है। चिंता ना करें, घबराएं मत, प्रार्थना में बने रहें। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord. मैं प्रार्थना करती पिता परमेश्वर आज के दिन के लिए प्रभु जी, आज जितने भाई बहन प्रभु जी आज इस subah ki prarthana में शामिल है प्रभु जी, मेरे साथ में मिलकर आज इस प्रार्थना को कर रहे हैं पिता परमेश्वर, आज इनकी जिंदगी बदल जाने के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु आज इन्हें प्रार्थना करने का मन दो प्रभु जी। रबगदी रबत्ती हालेलुया। और कई लोगों ने पूछा है कि अब जो ये बोलते हैं ये क्या चीज़ है, और मैं बताना चाहूंगी कि ये अन्य भाषा है और ये स्वर्गीय भाषा कहते हैं, पवित्र आत्मा भी कहते हैं। तो इसके लिए भी मैं एक दिन जब परमेश्वर पवित्र आत्मा अगुवाई करेगा तो मैं वचन जरूर बताऊंगी, एक अलग से वीडियो बनाकर मैं आपको जरूर मैं आपको बताऊंगी कि ये है क्या चीज़ है। बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूज़न है, आपकी कन्फ्यूज़न, और जिस दिन पवित्र आत्मा मुझे गाइड करेगा कि इस दिन इस पवित्र आत्मा क्या है के बारे में शेयर करो, तो उस दिन मैं आपको शेयर करूंगी। Hallelujah, hallelujah. तो ये स्वर्गीय भाषा है। अभी इतना जान लीजिए कि स्वर्गीय भाषा है जो परमेश्वर देता है। Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. प्रभु का धन्यवाद हो। हालेलुया। रबा कतीरा रबा शरा रबा कतीरा। Thank you Jesus, thank you Lord. प्रभु जी धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, आज सबके मन को खोल दीजिए प्रभु जी, प्रार्थना करने का आत्मा से भर जाए आज यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। आज आपके पहला प्रेम से भर दीजिए पिता परमेश्वर। प्रभु जी हम आपसे आशीष को चाहते हैं प्रभु जी। आज पिता परमेश्वर आज इनके जीवन में प्रभु जी, आज इनके जीवन में अपनी मर्जी को पूरा करना पिता परमेश्वर। प्रभु सच में पिता परमेश्वर आपने हमें नया दिन दिखाया है, ये नया साल दिखाया प्रभु जी, आपने हमें नया जीवन दिया है प्रभु जी, आपका धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। रबा का तीरा लबा शरा लबा का तीरा। यीशु के लोग जय। मैं नहीं प्रभु जी, आप है पिता परमेश्वर, हमारा छुटकारा देने वाला प्रभु जी है, हमें चंगा करने वाला प्रभु ही चंगा करता है, यीशु मसीह ही चंगा करता है, मैं चंगा नहीं करती, प्रभु यीशु चंगा करता है, वही छुटकारा देता है। तो आज परमेश्वर के प्रेम से भर जाए, अपने जीवन में प्रभु को जगह दीजिए। हालेलुया। रबा का तीरा लबा शरा लबा का तीरा लबा तेरे के तेरे लबा का तीरा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की स्तुति हो।
In the mighty name of Jesus Christ. यीशु के सामर्थ्य नाम में आपका जीवन बदल जाए। In the mighty name of Jesus Christ, यीशु के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। प्रभु जी पाक बनाओ पिता परमेश्वर, पवित्र करो पिता परमेश्वर। हालेलुया। आज प्रभु जी पूर्ति से शुद्ध कर दीजिए। आज आप सभी प्रार्थना करें, प्रभु मुझे पवित्र कर दीजिए, मुझे शुद्ध कर दीजिए प्रभु जी, मेरी आंखों को पवित्र कर दीजिए, मेरे कानों को सुनना को पवित्र कर दीजिए, मेरे हृदय, मेरी अंतरात्मा, मेरा विवेक, मेरे कॉन्शियस को पवित्र कर दीजिए, मेरे हाथों के कामों को पवित्र कर दीजिए, मेरे पैरों को पवित्र कर दीजिए प्रभु जी। प्रभु दया करो प्रभु जी, अपने लहू से धोकर शुद्ध पाक पवित्र कर दीजिए। हालेलुया। आज अपने पहला प्रेम से भर दो प्रभु जी। आज इनके जीवन में से प्रभु जी आपका प्रेम उमड़ने पाए प्रभु जी। आज ये आनंद से भर जाए प्रभु जी, आज आपके पहला प्रेम में भर जाए। हालेलुया। प्रभु जी सच है प्रभु जी, आपका प्रेम महान है, आपके प्रेम के जैसा प्रेम और कोई नहीं है। सच में पिता परमेश्वर दुनिया छोड़ देती है लेकिन आप नहीं छोड़ते प्रभु जी, और आपका प्रेम के जैसा कोई भी प्रेम नहीं, कोई प्रेम नहीं कर सकता परमेश्वर पिता। हालेलुया। रबकतीरा रबशरा रबकतीरा। यीशु के लहू की जय। Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Hallelujah. प्रभु का धन्यवाद। मैं प्रार्थना करती हूँ। हालेलुया। रबकतीरा रबशरा रबकतीरा रबकतीरा रबशरा रबकतीरा। Thank you Jesus, thank you Lord. मैं आपका धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी, आपका धन्यवाद कर। हालेलुया। धीरे धीरे रबकतीरा रबशरा रबकतीरा रबकतीरा। Thank you Jesus, thank you Lord. प्रभु जी आज ये भर जाए, fill with the Holy Spirit, fill with the Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ. पवित्र आत्मा के अभिषेक से भर जाए इसी वक्त प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। रबा कतीरा लबा शेरा लेबे के तेरा लबा कतीरा। आपके जीवन में से हर प्रकार की दुष्ट आत्मा छोड़कर चली जाए अभी इसी वक्त। तो कुछ भी नहीं है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। In the mighty name of Jesus Christ. मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हर एक दुष्ट आत्मा आपके जीवन को छोड़कर चली जाए right now in the mighty name of Jesus Christ. मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज आपका जीवन बदल जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। रबा शेरा लेबे के तेरा लबा कतीरा लबा तीरा लबा कतीरा। हालेलुया। धीरे के धीरे लबा कतीरा लबा शेरा लबा कतीरा। जो जवान बच्चों को जो जो दुष्ट आत्मा तंग करती है, जो बांध के रखे हुई है, जो उनका फ्यूचर को बर्बाद करने के लिए तुली हुई है, मैं ऐसे दुष्ट आत्मा को मैं डांटती, जाओ उसको छोड़कर, तू जाओ अथाह कुंड में जाओ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मैं तुझे डांटती हूँ यीशु के सामर्थ्य नाम में। Get out in the mighty name of Jesus Christ. जिसको भी शैतान शक्ति कार्य करता है अभी इसी वक्त निकल, निकल यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, इसके जीवन को छोड़कर चली जाओ। मैं तुझे ऑर्डर देती हूँ, मैं आज्ञा देती हूँ अभी इसी वक्त यीशु के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। रबा का तेरा लबा शे, कोई खेलना नहीं है, कोई कुछ नहीं करना है, तुझे जाना है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हमेशा के लिए उस अथाह कुंड में। Get out in the mighty name of Jesus Christ. तेरे मुंह में आग का अंगार जाए, इसी वक्त चले जाओ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। रबा बाबा शेर लेबे के तेरा रबा का तेरा लबा शेर लबा का तेरा।
Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. प्रभु जी आपका धन्यवाद करते पिता परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ जिन जिन को आज परेशानी है, आपके बॉडी में जो पेन है, दर्द है, सब यीशु के नाम से खत्म हो जाए। और जहाँ जहाँ पर आपको दर्द है वहाँ पर अपने हाथों को रखे, यीशु के समर्थी नाम में अभी इसी वक्त खत्म हो जाए, गिल्टी गायब हो जाए, जो स्टोन है वो खत्म हो जाए इसी वक्त, वो निकल जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। आपकी जो प्रॉब्लम है, जो गुप्त प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से be delivered and be healed in the mighty name of Jesus Christ. चंगे हो जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। मैं प्रार्थना करती हूँ in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. आपके जो नाखून है उसमें, आपका नाखून है जो कि इसमें चोट लगा था और वो उसके बाद बहुत बड़े वो घाव में वो बदल गया है। मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु के नाम से चंगे हो जाए in the mighty name of Jesus Christ. यीशु के समर्थी नाम में मैं प्रार्थना करती हूँ in the mighty name of Jesus का आपके स्वेलिंग खत्म हो जाए, आपका जो दर्द है खत्म हो जाए, जो आप खाना नहीं खा पाते, रोटी नहीं खा पाते, यीशु के नाम से चंगे हो जाए in the mighty name of Jesus Christ. Be delivered and be healed in the mighty name of Jesus Christ. आपके कमर का दर्द के प्रॉब्लम से आजाद हो जाए, आपका बैक पेन के दर्द से आजाद हो जाओ इसी वक्त प्रभु यीशु के समर्थी नाम में। आपके जो फिंगर में दर्द चंगे हो जाओ, आपके गले का दर्द चंगे हो जाओ, गिल्टी गायब हो जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में, रसौली गायब हो जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। अभी इसी वक्त right now in the mighty name of Jesus Christ मैं प्रार्थना करती हूँ। हालेलुया। रबा शिर लेबे के तेरे लबा का तेरा लबा शिर डबा का तेरा। मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह के नाम से चंगे हो जाए in the mighty name of Jesus Christ, यीशु के समर्थी नाम में। हालेलुया। प्रभु का धन्यवाद। और वो निकल रहा है इसी वक्त यीशु के समर्थी नाम में। बी डिलीवर्ड। प्रभु आपको छुड़ा रहा है, आप चंगे हो रहे हो। पवित्र आत्मा के आग का अभिषेक के द्वारा बंधन टूट जाए, हर प्रकार की बीमारी आपको छोड़कर चली जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। जो लाइलाज बीमारी है, जो कहते हैं डॉक्टर की नहीं हो सकता, लेकिन परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है। Be delivered in the mighty name of Jesus Christ. चंगे हो जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। मैं प्रार्थना करती हूँ हर प्रकार की बीमारी से आजाद हो जाए, हर प्रकार की बड़ी छोटी कोई भी बीमारी है आपके शरीर में टिकने नहीं पाओ, निकल जाए इसी वक्त यीशु मसीह के, यीशु मसीह के समर्थी नाम में। In the mighty name of Jesus Christ. जो बोल नहीं सकते वो बोल नहीं पाए यीशु के समर्थी नाम में, जो चल नहीं सकते अभी चलने लगे यीशु मसीह के समर्थी नाम में। In the mighty name of Jesus के कान का जो पर्दा ठीक हो जाए और heal, be healed in the mighty name of Jesus Christ. आपके जो टीथ में प्रॉब्लम है चंगे हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। प्रभु दया करो प्रभु जी, आपके ब्लेस करती हूँ यीशु के सामर्थ्य नाम में। आपके गर्भ का फल ब्लेस हो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord. मैं धन्यवाद करती हूँ पिता परमेश्वर, थैंक यू जीसस। और ऐसी बहुत सारी गवाही आ रही प्रभु, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। थैंक यू जीसस। और आप, और आप भी बड़ी गवाही के साथ वापस आने वाले। परमेश्वर आपके जीवन में गवाही को बना रहा है। विश्वास में स्थिर रहे, बने रहे, अड़े और खड़े रहो, प्रार्थना को सुनते रहे और साथ में प्रार्थना करना ना छोड़े। प्रभु आपके जीवन में कार्य कर रहा है और जल्दी आप अपने जीवन में बहुत बड़ी गवाही को देखने वाले हैं। हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद। यीशु के सामर्थ्य नाम हर प्रकार की बीमारी से आजाद हो जाओ, आपके रिश्ते सुधरने लगे यीशु के सामर्थ्य नाम में। स्किन एलर्जी खत्म हो जाए, जिनको नींद नहीं आती वो नींद की जो जो डिस्टर्बेंस की आत्मा आपके जीवन में कार्य करती है, मैं डांटती यीशु के नाम से डिप्रेशन खत्म हो जाए, आपको अच्छी नींद आने लगे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जो आपका जो चक्कर आता है, जो सिर घूमता है, अभी इसी वक्त मैं डांटती हूँ यीशु मसीह के नाम से छोड़कर चले जाओ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। Be delivered and be healed in the mighty name of Jesus का। और वीकनेस खत्म हो जाए, कमजोरी खत्म हो जाए, हस्त पुष्ट और बलवंत हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। आपका जो पर कोरोना पॉजिटिव आया, मैं डांटती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, बी डिलीवर्ड, चंगे हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मैं प्रार्थना करती हूँ आपका शुगर कंट्रोल हो जाए, आपका बीपी कंट्रोल हो जाए, हर प्रकार की बीमारी से आजाद हो जाए और चंगे हो जाए। आपका अस्थमा से आप चंगे हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जो सांस लेने में दर्द होता है, तकलीफ होती है, चंगे हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। रबा शेरा ले बेके तेरा डबा का तेरा डबा तेरा। मैं प्रार्थना करती हूँ अभी इसी वक्त राइट now चंगे हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जो नशे करते हैं यीशु के नाम से नशे के स्पिरिट आपको छोड़कर चली जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। शराब की आत्मा छोड़कर चली जाए आपके जीवन में से, आपका आपको शराब पीने का मन नहीं करेगा। Be delivered, smoking, chain smoker सब खत्म हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। रबा गदी रबा शरा रबा कतीरा। और ये दुष्ट आत्मा जो आपको बांध के रखी है, जो कि नशे के द्वारा, मैं डांटती यीशु के नाम से चले जाए in the mighty name of Jesus का। बुरे व्यभिचार की आत्मा, बुरी सोच की आत्मा, गेट आउट। निगेटिव की आत्मा, get out in the mighty name of Jesus का। यीशु के सामर्थ्य नाम में मैं डांटती हूँ in the mighty name of Jesus का। हालेलुया। सारे बच्चों को मैं यीशु के लहू में कवर करती हूँ। हालेलुया। आपके घर और परिवार को यीशु के लहू में कवर करती हूँ। स्वर्गदूतों के बाड़े में रखती हूँ आपके घर को और आपके परिवार को यीशु के लहू में कवर करती हूँ। हालेलुया। रबा गदी रबा शेरा रबा कतीरा। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता परमेश्वर, आपने ब्लेस किया प्रभु जी, धन्यवाद करती हूँ। Thank you Jesus. और, और आज एक बहन ने गवाही दिया है कि उन्होंने अपने घर में ग-, अ, स्वर्गदूतों को देखा जो दरवाजा को खोल कर आ रहे थे, और ऐसे मैंने ग-, ऐसे सिस्टर ने अपनी गवाही को बताया। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देती हूँ। आपके घर में भी वो स्वर्गदूत दिखने पाए, आपके घर में ज्योति और रोशनी चमकने पाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। आपके घर में से अंधकार चली जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। Fill with the Holy Spirit in the mighty name of Jesus का। हालेलुया। आपके जो रुके हुए काम है बनने लगे, आपके अकाउंट ब्लेस हो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु आपको देखता है और आपकी जरूरतों को परमेश्वर पूरा करके देगा। Be blessed with great job in the mighty name of Jesus का। आप परमेश्वर को नौकरी से ब्लेस करे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, in the mighty name of Jesus का। बंद बिजनेस वो खुल जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम। हालेलुया। प्रभु जी मुहैया कराने वाला परमेश्वर, मैं आप सभी लोगों को यीशु के लहू में कवर करती हूँ। आपका फाइनेंस है वो ब्लेस हो, आपका फाइनेंस मजबूत होने पाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु भूखे नहीं रहने देने देगा आपको। हालेलुया। रबा गदी रबा शरा रबा कतीरा। मैं प्रार्थना करती हूँ be delivered in the mighty name of Jesus का। यीशु के सामर्थ्य नाम में चंगे हो जाए in the mighty name of Jesus का। और आपका फाइनेंस ब्लेस हो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। कर्ज से छुटकारा पाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु आपने छुटकारा दे दिया और ये चंगे हो गए और ये डिलीवर हो गए प्रभु जी। मैं धन्यवाद करती पिता परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती पिता परमेश्वर, जो भाई बहन है पिता परमेश्वर, जो इस मिनिस्ट्री को जो हेल्प किया, डोनेशन दिया, ऑफरिंग दिया, मैं सबके लिए पिता परमेश्वर प्रार्थना करती हूँ इनका फाइनेंस ब्लेस हो, इनके घराने ब्लेस हो पिता परमेश्वर, और ये आशीषित बने रहने के लिए प्रार्थना करती प्रभु दया करो प्रभु जी, इनके जीवन में किसी भी भली वस्तु की कमी घटी ना होने पाए प्रभु जी। मैं प्रार्थना करती प्रभु जी कर्जे से छुटकारा पाए प्रभु जी, और आशीष होकर बदल जाए इनके परिवार, इनके घर के हर एक एक सदस्य पिता परमेश्वर, और इनकी आर्थिक समस्याओं को दूर करना प्रभु जी आप सहायता करें, मदद करें, इन्हें नौकरी से ब्लेस करें पिता परमेश्वर, अनुग्रह दे पिता परमेश्वर, के घर से बंधन टूट जाए यीशु के समर्थी नाम में। हालेलुया। प्रभु जी दया करो प्रभु जी, थैंक यू जीसस। प्रभु जी सभी भाई बहनों को मैं यीशु के लहू में कवर करती हूँ। हालेलुया। सारी प्रार्थना को सुन ले प्रभु, धन्यवाद करती हूँ। और जितने डॉक्टर है, जितने नर्स है, जितने हेल्थ वर्कर्स हैं, जितने लोग कोई भी क्यों ना हो जो कि फ्रंट लाइन में पिता परमेश्वर यह कार्य करे प्रभु जी, कोई महामारी इन्हें छूने ना पाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। मैं यीशु के लहू में कवर करती हूँ। जितने भाई बहन हैं मैं सबको यीशु के लहू में कवर करती, कोई इन्हें महामारी ना छूने पाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रार्थना करती हूँ जो कि अपना टेस्ट रिपोर्ट कराने वाले कोरोना का प्रभु जी, वो रिपोर्ट इनका निगेटिव आने पाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। प्रभु जी इनको प्रार्थना का आत्मा दो प्रभु जी, आत्मिक जीवन में बढ़े और परमेश्वर के पहला प्रेम में बने रहे और परमेश्वर की आज्ञाओं में बने रहे। हालेलुया। पाप को अपने जीवन में जगह न दे, परमेश्वर का जैसे यीशु मसीह का स्वभाव था वैसे आपका ही स्वभाव बदल जाए और आत्मा के फल से आप भरे रहे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। थैंक यू जीसस. सारी प्रार्थना को सुन लिया, मैं धन्यवाद करती प्रभु जी। थैंक यू जीसस प्रभु जी। और आपका आगमन बहुत निकट, इसके लिए मैं निर्दोष, निष्कलंक और पवित्र बनाइए दिन ब दिन पिता परमेश्वर। आपका आगमन होने से हम सब इस महिमा में बदल जाना चाहिए। हमारी सारी प्रार्थना को सुन लिया, मैं धन्यवाद करती इस छोटी सी विनती, इस विनती को मैं प्रभु यीशु मसीह के मीठे पवित्र नाम से मांगती हूँ, सुनिए और ग्रहण कीजिए पिता परमेश्वर, आमीन। प्रभु का धन्यवाद हो। आज की हमारी प्रार्थना को आप सभी लोग जिसको चाहे आप शेयर करें, और अभी तक जो आपने इस प्रार्थना की चैनल को प्रार्थना और वचन Masihi Geet HD को जो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर करें। और जितने लोग परमेश्वर के राज्य के लिए अपना डोनेशन देना चाहते हैं, ऑफरिंग और दशमांश देना चाहते हैं, तो आप गूगल पे या पेटीएम के थ्रू या फिर फ़ोन पे के थ्रू आप अपने ऑफरिंग को भेज सकते हैं। और जो बाहर से हैं, बाहर की कंट्री से हैं, वो जो नंबर दिया गया उसमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और जो भाई बहनों के जीवन में परमेश्वर इस प्रार्थना के सुनने के द्वारा आपके जीवन में प्रभु ने आपके अद्भुत कामों को किया है, तो आप अपनी गवाही को जरूर शेयर करें, ऑडियो के द्वारा, वीडियो के द्वारा, जिसमें भी चाहे आप उसमें शेयर कर सकते हैं। जो नंबर दिखाया जा रहा है उस नंबर पे आप अपनी गवाही को जरूर शेयर करें और परमेश्वर आपको बहुतायत का आशीष देगा। और जिनका प्रेयर रिक्वेस्ट है आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट को इसी नंबर पर शेयर करें और हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। हालेलुया। और आप 100% रिजल्ट के साथ वापस आएंगे, गवाही के साथ वापस आने वाले परमेश्वर आपके जीवन में कार्य कर रहा है, इसलिए घबराए मत और चिंता ना करें, परमेश्वर सब कुछ पूरा करके देगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति। प्रार्थना में बने रहें, प्रार्थना करना ना छोड़ें, प्रार्थना सुनते रहें और प्रार्थना करते रहें और प्रार्थना करना ना छोड़ें। प्रभु का धन्यवाद हो। आप सभी लोगों को जय मसीह की।